We are on a campaign trail and joining me here is senior BJP leader leader and union minister Nitin Gadkari. Sir, बहुत बहुत शुक्रिया हमें टाइम देने के लिए। मुझे पता है कि अभी ईगरा में आप एक रैली को संबोधित किया है आपने, अब आप रामनगर जा रहे हैं और ये आपका दूसरा दौरा है बंगाल का। सर, बंगाल अपने आप में बहुत सिग्निफिकेंट है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी की भूमि है, बीजेपी इस बार बहुत जोर लगा रही है, सारे सीनियर लीडर्स आ रहे हैं, मोदी साहब आए, अमित शाह जी आए, आप हैं यहाँ पे, आप खुद कैंपेन कर रहे हैं, आगे भी आपके दौरे लगेंगे। नितिन गडकरी एक ऐसे नेता माने जाते हैं जो कि हमेशा ऑनेस्ट ओपिनियन देते हैं और हर चुनावों को लेके उनकी एक ऑनेस्ट ओपिनियन रहती है। खुद भी चुनाव लड़े हैं, चुनाव लड़वाए भी हैं, अपने पार्टी अध्यक्ष भी रहे। बंगाल की क्या परिस्थिति आप देखते हैं पहले दो चरणों से पहले?
देखिए, पहली बात तो ऐसी है कि बंगाल ने आज तक के इतिहास में कांग्रेस को अच्छी तरीके से आजमाया है, फिर लेफ्ट पार्टी में सीपीएम की सरकार का भी अनुभव किया है और उनसे नाराज होकर तृणमूल कांग्रेस को अवसर दिया है और उनका भी काफी अनुभव लिया है। बंगाल वही के वही है, गरीबी, भुखमरी, बेरोजगारी में कोई फर्क नहीं पड़ा है और इसलिए बंगाल की जनता में इस समय असंतोष है, वो परिवर्तन चाहती है और नए विकल्प को ढूंढ रही है और नए विकल्प के रूप में मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने, विशेष रूप से भारत सरकार ने जो काम किया है पिछले पांच साल में, वो पूरे देश के सामने है। हमने रोड सेक्टर में, रेलवे सेक्टर में, एविएशन के सेक्टर में, चाहे गांव, गरीब, मजदूर, किसान का कल्याण करने के क्षेत्र में, हर क्षेत्र में जो कुछ काम किया है वो बंगाल की जनता देख चुकी है और इसलिए बंगाल की जनता परिवर्तन चाहती है। बंगाल की जनता ममता जी की और तृणमूल कांग्रेस की सरकार को बदलना चाहती है और एक सशक्त विकल्प के रूप में भारतीय जनता पार्टी का पर्याय है और इसमें मेरा विश्वास है कि निश्चित रूप से लोग पर्याय के रूप में भारतीय जनता पार्टी को चुनेंगे और हम लोग बहुत अच्छे तरीके से, काफी अच्छे मार्जिन से हम विजयी होंगे, यही मेरा विश्वास है। और हमें इस समय बहुत उम्मीद है कि मुझे पूरी विश्वास है कि निश्चित रूप से बंगाल की जनता परिवर्तन के लिए वोट दे रही है और ये परिवर्तन भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में होगा और हमें विकल्प के रूप में जनता चुनेगी और निश्चित रूप में हमारी सरकार बनेगी, ऐसा माहौल दिख रहा है और जनता के जनता का भी मत उसी दिशा से चल रहा है, ऐसा अनुभव यहाँ से लोगों से मिलने के बाद, प्रचार दौरा के बाद होता है।
ओके नितिन जी, एक और सवाल है। आपने 2019 का महाराष्ट्र चुनाव भी देखा था, तो पवार साहब की उसमें एक तस्वीर थी सतारा में बारिश के वक्त कैंपेन करते वक्त की, और वो तस्वीर काफी वायरल हुई थी, जिसके बाद बताते हैं कि एनसीपी का जो वोट बेस है वो बढ़ा था, लोगों ने एनसीपी के लिए वोट किया। अब खैर वो महाराष्ट्र में सत्ता में, ममता दीदी भी कुछ वही क्या टैक्टिक अपना रही हैं, क्योंकि कल जिस प्रकार से उन्होंने व्हील चेयर पे रोड शो किया कैलकाटा में और लोगों को बताया कि भाई मेरे ऊपर ये अटैक हुआ है और एक कॉन्स्पिरेसी, टीएमसी ने आरोप लगाया कि कॉन्स्पिरेसी, हालांकि इलेक्शन कमीशन का कहना है कि कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं है, पूरी जांच पड़ताल की गई है, इस पूरे मामले में। कैसे देखते हैं आप ये जो व्हील चेयर पे ममता दीदी रोड शोज कर रही हैं, व्हील चेयर पे जो रैलीज कर रही हैं, क्या सिंपथीज मिलेंगी टीएमसी को?
देखिए, पहली बात तो ऐसी कि वो एक एक्सीडेंट है और एक्सीडेंट जो है वो एक्सीडेंट एक्सीडेंट होता है, तो और उसके बाद में उसकी इंक्वायरी भी हुई है और चुनाव आयोग ने भी स्पष्ट कर दिया है।
हाँ। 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 हाँ।
अब एक्सीडेंट का उपयोग पब्लिक की सहानुभूति के लिए मिलाना ये कोई उचित काम नहीं है।
हाँ। हाँ। हाँ।
पर राजनीति में ऐसे अनेक बार नाटक किए जाते हैं जनता का समर्थन कर लेने के लिए, पर जनता भी होशियार है और सच को समझती है और इसलिए निश्चित रूप से जनता समझेगी।
हाँ। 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 हाँ।
ऐसे कितना भी कुछ किया तो भी इस प्रकार का कोई फायदा पॉलिटिकल रूप, पॉलिटिक्स के रूप में मिलेगा ऐसा मुझे लगता नहीं है।
हम्म। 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 अच्छा नितिन जी, एक और सवाल है। ममता दीदी और उनके पार्टी के लोग आप लोगों को आउटसाइडर बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि आप लोग दिल्ली से आते हैं, चुनाव प्रचार करते हैं और चले जाते हैं। मैं यहाँ की बेटी हूँ, बंगाल में पली बड़ी हूँ और मुझे वोट करिए, मेरी पार्टी को वोट कीजिए। बीजेपी वाले यहाँ टूरिज्म करने आ रहे हैं, दीदी का ये आरोप रहता है।
<laughs> देखिए, पहली बात तो हम जिनके प्रेरणा स्रोत जिनको मानते हैं, जिन्होंने हमें विचारधारा दी है, हमारे जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंगाल के हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
बंगाल एक क्रांतिकारों की और देशभक्तों की भूमि रही है और बंगाल ने हर समय साहित्य, संस्कृति, कला, इतिहास और विरा, उसकी एक विरासत रही है और हम राष्ट्रवादी हैं और राष्ट्रवाद के रूप में जो राष्ट्रवाद है वो बंगाल से मिला।
हम्म। हम्म। हाँ। जी। हम्म। हम्म।
श्यामा प्रसाद मुखर्जी हमारे इस राष्ट्रवाद के प्रखर उद्गाता थे, वो हमारे प्रेरणा स्रोत हैं और जो प्रेरणा हमको बंगाल से मिली, श्यामा प्रसाद मुखर्जी से मिली है, वो हम लोग बाहर के कैसे हो सकते हैं।
हम्म। हम्म। ओके सर, एक।